Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आपका खाता SBI bank, PNB bank या फिर bank of baroda में है तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि कुछ रूल हैं जो चेंज हो रहे हैं 1 फरवरी से। तो तीन बड़े bank हैं, इनके नियमों में बदलाव हो रहा है। क्या बदलाव हो रहा है आज की इस वीडियो में हम देखेंगे। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और अभी तक भी आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिल सके। तो जिन भी ग्राहकों का SBI, PNB और bank of baroda में अकाउंट है, उन लोगों के जेब से जुड़े कुछ बड़े बदलाव होने वाले हैं। BOB अपने चेक से पेमेंट संबंधित नियम लेकर आया है, तो वही SBI और पीएनबी अपने ग्राहकों के लिए पैसों के लेन देन से संबंधित बदलाव करने जा रहे हैं। तो जानिए किस पर कितना चार्ज लगेगा, क्या नियम बदले हैं, देख लेते हैं bank कौन से रूल चेंज हुए हैं। तो 1 फरवरी से अब SBI पर ज्यादा चार्ज लगेगा। किस बात का चार्ज लगेगा? तो SBI ने अपने सभी ग्राहकों को जानकारी देते हुए बताया है कि 1 फरवरी से अब पैसे ट्रांसफर करना महँगा पड़ने वाला है। वेबसाइट पर जारी डिटेल्स के अनुसार bank ने IMPS ट्रांजैक्शन में एक नया स्लैब जोड़ा है जो कि 2 लाख से लेकर 5 लाख रुपए तक का है। यानी कि अब आपको अगले महीने से यानी कि 1 फरवरी 2022 से 2 लाख से लेकर 5 लाख रुपए के बीच bank ब्रांच से IMPS के माध्यम से पैसे भेजने पर 20 रुपए प्लस जीएसटी देना होगा। अगर उससे नीचे की अगर हम बात करें 2 लाख रुपए तक की, तो अभी के लिए जो चार्ज है वो 5 रुपए प्लस जीएसटी है। 2 लाख से ज्यादा 5 लाख तक 20 रुपए प्लस जीएसटी कर दिया गया है। bank of baroda करेगा चेक क्लियरेंस के नियमों में बदलाव। अगर आपका अकाउंट bank of baroda में है, आप bank of baroda के कस्टमर हैं, तो आपके लिए 1 फरवरी से चेक क्लियरेंस से जुड़े नियमों में भी बदलाव होने वाला है। 1 फरवरी से चेक पेमेंट के लिए कंफर्मेशन अनिवार्य होगा। इस बात की भी जानकारी bank ने दे दी है। तो bank के मुताबिक अगर कंफर्मेशन नहीं होता है तो चेक वापस कर दिया जाएगा। bank का कहना है, हमारा सुझाव है कि आप सीटीएस क्लियरिंग के लिए पॉजिटिव पे की सर्विस का फायदा उठाएँ। अब बात करते हैं एक और बड़े bank की जो है पीएनबी यानी कि Punjab national bank. Debit fail होने पर सीधा आपको ढाई सौ रुपए चार्ज मिलेगा। दो नियम आए हैं पीएनबी की तरफ से, दोनों देख लेते हैं। तो पीएनबी ने अपने ग्राहकों के लिए जो नियमों में बदलाव किया है, एक तो है कि 1 फरवरी से आपकी किसी भी किस्त या इन्वेस्टमेंट वाले डेबिट अकाउंट में अगर पैसा नहीं हुआ, किसी भी वजह से आपकी ईएमआई लगनी थी फेल हो गई, या इन्वेस्टमेंट होनी थी, कोई नैच थी फेल हो गई, तो इसके लिए अब आपको ढाई सौ रुपए देने होंगे। इससे पहले ये आपसे bank पर सौ रुपये चार्ज करता था। इसके अलावा अगर आप डीडी यानी कि डिमांड ड्राफ्ट कैंसिल करवाते हैं कि ये कैंसिल होने पर भी bank आपसे पूरे डेढ़ सौ रुपये वसूलेगा, जिसके लिए फिलहाल बात करें तो आपको सौ रुपये चार्ज करने होते थे, सौ रुपये bank आपसे लेता था। तो ये थे दोस्तों तीन बड़े बैंकों के जो नियम बदल गए हैं एक फरवरी से। इसी तरीके से हर महीने आप लोग के लिए वीडियो आती है ताकि आप लोगों को पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारियों के साथ। तो अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोग को मिल सके। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, bye bye, take care.